तो यही 24 में उपचुनाव उनका सेट कर देगा बोरिया बिस्तरा, जो वो तमाम भ्रष्टा तमाम भ्रष्टाचारियों का जमावड़ा जो उन्होंने बना और युवाओं को ठग रहे हैं।
बोरिया बिस्तर सेट कर देगा।
अब ये जो नए वाले आए हैं, ये क्या कर रहे हैं? ये सपने बेच रहे हैं। इनके इनके पास कोई इतिहास नहीं है, कोई अनुभव नहीं है।
Prashant Kishore.
वैसे एक्स एमपी को, वैसे एक्स एमएलए को, कुछ वैसे लोगों को भी लाया है जिनका समाज में यही पहचान है, वैसे लोगों को भी आप महिमा मंडित कर रहे हैं। आपने कहा कि हम बिहार को जाति पंथ मजहब की राजनीति से अलग करेंगे और हर मंच पर ये यादव, ये मुसलमान, ये ब्राह्मण, ये दलित, ये अति पिछड़ा, ये फला, ये ढिमका, यही कर रहे हैं। बिहार का हर बच्चा चाणक्य और स्वामी सहजानंद है। ऐसे ही राजनीति सिखा देगा कि राजनीति भूल जाएंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews, आपके साथ मैं हूं राजनंदनी। चार सीटों पर उपचुनाव को लेकर तारीख की घोषणा भी कर दी गई है। ऐसे में हम आपको बता दें तो कहीं ना कहीं सभी राजनीतिक दल की ओर से अब तैयारियों की भी शुरुआत हो गई है, क्योंकि एक और विधानसभा चुनाव भी है, लेकिन उससे पहले चार सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। बातचीत करने के लिए ham party की ओर से श्याम सुंदर सरन जी हैं। पहले तो ये बताइए कि चार सीटों को लेकर जो काफ़ी ज़्यादा एनडीए में इंडिया गठबंधन की ओर से प्रेशर दिया जा रहा है, वहीं पर अब Prashant Kishore ने भी तरारी को लेकर अपनी उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। कितना मुकाबला होने वाला है?
देखिए, इस उपचुनाव में खास करके जो चार सीटों पर बिहार में हो रहा है, उसमें कहीं कोई लड़ाई नहीं है।
हम्म, हम्म,
क्योंकि देश को और कह लीजिए प्रदेश को पूरी तरह से पता है कि किसके नेतृत्व में हम आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म,
पिछले 18-19 सालों से बिहार की जनता ने माननीय नीतीश कुमार जी पर भरोसा किया है और अब तो डबल इंजन की सरकार है। नरेंद्र भाई नरेंद्र मोदी जी की सरकार और नीतीश कुमार जी की सरकार मिल करके बिहार के लिए अनवरत विकास के कार्यों को कर रही है। तो कुछ लोग तो हैं जिन्होंने बिहार को लूटा है, पंद्रह सालों में जिन्होंने बिहार को बर्बाद कर दिया, तमाम तरह के जो कल कारखाने, रोजगार, उद्योग धंधे जितने थे, जितने व्यापार थे, सबको चौपट कर दिया, सबको बंद कर दिया, लूट लिया।
हम्म, हम्म,
बड़े-बड़े व्यापारी, बड़े-बड़े व्यापारी घराने के लोग बिहार छोड़कर चले गए। तो उन लोगों की तो बात ही छोड़ दीजिए, उनको तो जनता हमेशा से रिजेक्ट कर चुकी है। अब ये जो नए वाले आए हैं, ये क्या कर रहे हैं? ये सपने बेच रहे हैं। इनके इनके पास कोई इतिहास नहीं है, कोई अनुभव नहीं है।
Prashant Kishore. हम्म,
ये लंबी लंबी बात करने से केवल नहीं होता है। आप जब कोई हो, मुख्यमंत्री जिसको बनना हो या प्रधानमंत्री बनना हो, तो उसका एक राजनीतिक अनुभव बड़ा मायने रखता है।
हम्म,
ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति उठकर आया और हमको मुख्यमंत्री, अरे भाई पहले आप मुखिया बन जाओ, पहले जिला परिषद बन जाओ, विधायक बन जाओ, कुछ जनता को सर्व करके दिखाओ।
वो बड़ी लंबी लंबी बात करते हैं, हमारा देश दुनिया कहाँ कहाँ कितना उनका पहचान है, कितना उनका लोग हैं, तो बिहार के लिए किया क्या है उन्होंने?
हम्म। हम्म।
करेंगे, जब उनको मुख्यमंत्री आप बना देंगे तब वो बहुत कुछ कर जाएंगे।
हम्म।
लेकिन पचास बावन साल की उनकी उम्र हो गई और एक बाहैसियत उनकी थी कि प्रधानमंत्री और कई मुख्यमंत्री के साथ वो बैठते हैं, उनको चलाते हैं जैसा वो कहते हैं। तो फिर आप बताइए कि अपने जन्म स्थान, उनका भी कोई गांव होगा, उनका भी कोई ब्लॉक होगा, उनका भी कोई जिला होगा, वहाँ दो चार काम गिना दें।
जी।
जैसे हम अगर राजनीति कर रहे हैं तो हमारी जो हैसियत है हम उसके अनुरूप कुछ तो कर रहे हैं, कुछ तो लोगों का भला कर रहे हैं, कुछ तो कुछ पैरवी के माध्यम से, कुछ उसका हॉस्पिटल के माध्यम से, कुछ कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में हम कुछ काम करके डिलीवर करते हैं, तब समाज हम पर भरोसा करता है। वो तो आए हैं, सपने बेच रहे हैं, वैसे लोगों के साथ बैठे हैं जो भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हैं, जो अफसरशाही की बात करते हैं, वैसे ही रिटायर पदाधिकारियों के साथ जिनका अकूत संपत्ति है, जिन्होंने लूटा है अपने 25-30 सालों के कार्यकाल में, जिनके पास अकूत दौलत होगी और जिनको कहीं जगह नहीं मिल रही, वैसे लोगों का एक जमावड़ा बना लिया और उन्हीं लोगों से वो बिहार को चलाना चाहते हैं जो अपने कार्यकाल में आम जनता को फटकने भी नहीं देते हैं, अपने आसपास आने भी नहीं देते हैं, जो जनता के लिए दुश्वारियां पैदा करने वाले लोग हैं, आज वो जनता को बहुत कुछ देने की बात कर रहे हैं। हम तो कहते हैं कि ज़रा उनका हिसाब किताब बता दीजिए कि उनके कार्यकाल में, और वो तमाम लोग, सब लोग तो I S I P S, कई राजदूत और क्या क्या रहे हैं, तो अपने अपने गांव का जरा हिसाब बता दें कि अपने अपने उन गांवों में उन्होंने क्या किया है।
लेकिन सरन जी, ये जो चार सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, तीन तो इंडिया गठबंधन के खाते में ऑलरेडी है, लेकिन एक जो इमामगंज है वो आप लोगों की है और वहां से Prashant Kishore भी दावा कर रहे हैं कि अपने उम्मीदवार को और मुकाबले वाले उम्मीदवार को उतारेंगे। जैसे तरारी में उन्होंने एस के सिंह को उतारा, तो इमामगंज आप लोगों के खाते में है अभी।
देखिए, हम कह देंगे कि हम मुकाबले वाले उम्मीदवार को उतार रहे हैं, भाई वो दिखेगा ना, चुनाव में जब मतगणना होगा तब वो दिख जाएगा कि कितने प्रभावशाली रहे और कितना इनका कल क्या होना है।
हम्म। हम्म। दिखेगा। हम्म।
ये तमाम चीज़ें आ जाएंगी हाइपोथेटिकल चीज़ों पर। या आप मीडिया के बंधुओं से भी हमारी गुजारिश है कि इतना ज़्यादा उतावलापन ठीक नहीं है कि ब-, jan suraaj ने ऐसे कह दिया, Prashant Kishore ने ऐसे कह दिया तो वैसा हो जाएगा। यही Prashant Kishore उत्तर प्रदेश में बहन प्रियंका गांधी का क्या कर ऐसी लॉन्चिंग की कि आज तक उनको परेशानी का कारण बना दिया। कांग्रेस पार्टी के प्रमुख परिवार की बेटी होते हुए भी उनको कहीं सीटें नहीं मिल रही, तो ये तो इनका क्या है। अब नीतीश कुमार जो 15-20 सालों से मुख्यमंत्री, उनको यही मुख्यमंत्री बना दिए। ममता बनर्जी जो लगातार 3 बार 4 बार चुनाव जीत रहे हैं, उनको यही मुख्यमंत्री बना दिए। तो इनका तो ये तमाशा सब समय है, समझ में आ जाएगा। वो उन्होंने कहा है कि हम सेट करेंगे चुनाव, तो यही 24 में उपचुनाव उनका सेट कर देगा बोरिया बिस्तरा, जो वो तमाम भ्रष्टा तमाम भ्रष्टाचारियों का जमावड़ा जो उन्होंने बना और युवाओं को ठग रहे हैं।
बोरिया बिस्तर सेट कर देगा।
आप बात कर रहे हैं बिहार को एक नया सपना दिखा रहे हैं और कैंडिडेट किसको बना रहे हैं? रिटायर लोगों को। हमारी हमारी उनके प्रति सम्मान में कहीं कोई कमी नहीं है, लेकिन क्या बिहार के युवा में इतनी क्षमता नहीं थी? क्या आपको तरारी में तरारी में कोई ऐसा युवा नहीं मिला जो बरसों तक जो राजनीति में अपना संघर्ष कर रहा है, जिसने अपनी जवानी, जिसने अपना कैरियर कुर्बान कर दिया, वैसा कोई नौजवान आपको नहीं मिला? उनके मंचों पर कोई नौजवान मिलता है क्या? तो बिहार के इतना युवा तो कहीं दुनिया में है नहीं, आपको वहाँ से एक युवा साथी नहीं मिल रहा जिसको आप कैंडिडेट बना सकें। आप उनको बनाएंगे जो कहीं से चुनाव लड़के आए हैं, कहीं से छट के आए हैं, कहीं उनको जगह नहीं मिला तो वैसे लोगों को लाएंगे जो लूट कर आए हैं। हम तो नाम बता सकते हैं गिनती से कि किन अफसरों का क्या रहा है जलवा और किन जो छटे हुए लोग हैं, जो सबका रिकॉर्ड है ना भैया।
हम्म। हम्म। मतलब पूरा रिकॉर्ड आपने खंगाल रखा है।
आपके पास अगर दूसरे का है तो आपका तो दूसरे के पास नहीं रहेगा। जो लोग जंगल राज के प्रतिनिधि रहे हैं, वैसे एक्स एमपी को, वैसे एक्स एमएलए को, वैसे लुच्चों, कुछ कुछ लुच्चों को भी, कुछ वैसे लोगों को भी लाया है जिनका समाज में यही पहचान है, वैसे लोगों को भी आप महिमा मंडित कर रहे हैं।
हम्म।
राजनीति कल क्या होगा, आज क्या होगा, ये कोई नहीं जानता, लेकिन जो कथनी है उसको करनी में बदलिए।
हम्म।
आपने कहा कि हम बिहार को जाति पंथ मजहब की राजनीति से अलग करेंगे और हर मंच पर ये यादव, ये मुसलमान, ये ब्राह्मण, ये दलित, ये अति पिछड़ा, ये फलां, ये ढिमका, यही कर रहे हैं।
हम्म।
तो ये दो दो तरफा जो बात आप करते हैं और जो दोहरा चरित्र है वो स्पष्ट है। ऐसी राजनीति बिहार, देखिए राजनीति का यूनिवर्सिटी है, बिहार इस देश को दिशा देता है और ऐसे कुछ ऐसे टाइप के लोगों को जो अफवाहों के दम पर और अपने पेड मेंबर्स के आधार पे लाखों रुपए की सैलरी दे करके मुंबई से, अहमदाबाद से, कहाँ कहाँ से लोगों को उठा करके ला करके एक आंकड़ा जुटाना और उस पर लंबी लंबी बात करना, ये अलग मसला है।
हम्म।
बिहार का हर बच्चा चाणक्य और स्वामी सहजानंद है। ऐसे ही राजनीति सिखा देगा कि राजनीति भूल जाएंगे।
तो देखिए, बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव होने हैं और इसको लेकर तारीख की घोषणा भी कर दी गई है। चार सीटों में से तीन सीटों की बात करें तो वो महागठबंधन, इंडिया गठबंधन के खाते में है। एक सीट जो इमामगंज है उसको लेकर अब Prashant Kishore ने भी निगाहें वहां पर जमा रखी है और ham party के संरक्षण jitan ram manjhi यानी कि ham party की वो सीट है। अब ऐसे में चुनाव के बाद पता चलेगा कि जो चार सीटें हैं उस पर कौन बाजी मारता है। फिलहाल इस अपडेट्स में इतना ही, हम दोबारा जुड़ेंगे। अभी के लिए हमें दे इजाजत, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें deswanews. धन्यवाद।